तो आज के टोपने में बात करते हैं इंडस्ट्रियल मेनेजमेंट की और इसके क्या इंपोर्टन्स है इंडस्ट्रियल मेनेजमेंट की तो बेसिकली इंडस्ट्रियल मेनेजमेंट होती क्या है इंडस्ट्रियल मेनेजमेंट के एक एक आर्ट है जो किसी और से काम करवाना निकलवा रहा है उनसे, उनको पेड़ करके उनसे काम करवा रहा है, उसको कहते है इंडेस्ट्रियल मेनेजमेंट, और मेनेजमेंट इस प्रोसेस ऑफ कम्प्लीट सर्टेन अब्जेक्टिव थ्रू दी यूटिलाजिशन ऑफ हुमन और रिसोर्सेस, कि मेनेजमेंट क्या होती इसमें जो भी मेनेजमेंट का अब्जेक्टिव होता है, जो भी गोल होता है, उसको कम्प्लीट करना, उसको एचीव करना, इसकी हल्प से, मेनेजमेंट की हल्प से, जो किसी भी इंडेस्ट्री का, किसी भी मेनेजमेंट का अब्जेक्टिव को, अब्जेक्टिव या फिर गोल को एचीव करना उसको कहते हैं management importance के management की importance है for the accomplishment of goals जो भी goals उनको पूरा करना किस की help से women की help से और resources की help से for effective utilization of resources जितने भी resources उनका अच्छा से इस्तमाल करना providing vision and foresight foresight क्योंते दूर द्रिश्टी यानि कि आगे का विश्य में कि हमारी company कहां से कहां पहुंचेगी vision रखना कि आगे जैसे कि हम इस company इस साल हमारी company ने इतनी इतना profit किया turnover में अगली साल इससे भी ज़्यादा हमारा profit होना चाहिए next point है to help employee in achieving personal goal objective जो employee काम करते हैं हमारी company के अंदर management के अंदर उनके जो personal goal है उनको भी achieve करवाना जैसे कि कोई भी employee हमारी जब company में काम करता है तो उसके goals होते हैं जैसे कि उसने कुछ newsman के लिए कुछ लेना है या फिर उसको आगे ज्यादा क्या चाहिए उसको knowledge gain करने किसी भी company से किसी management से उसकी goals होते हैं उनको achieve करवाना development of society and nation जो हमारी society and nation है उसकी development के लिए management का होना बहुत ही जरूरी है तो यह था basically importance of management होती है industrial management किसे कहते हैं तो यह थे कुछ points आयो पापको वीडियो अच्छा लगो तेंक यू